आज की हमारी रेसिपी है बांगड़ा fish fry. जैसे रेस्टोरेंट में या फिर ठेले वाले के पास मिलता है क्रिस्पी सा fish fry, वो लोग डीप फ्राई करते हैं, हम शैलो फ्राई करके उतना ही क्रिस्पी बनाएंगे कम तेल के साथ। और हमारे यहाँ पे ये fish को बांगड़ा fish बोलते हैं, पता नहीं आपके यहाँ पर क्या बोलते होंगे। वैसे आप किसी भी fish के साथ ये रेसिपी को बना सकते हैं। तो चलिए आज की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। Hi friends, welcome back to my channel Sony's kitchen. यहाँ पर आप देखेंगे अपने मनपसंद की स्वादिष्ट recipes. तो देर किस बात की, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। वीडियो देखने के बाद रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। आज की रेसिपी के लिए मैं ले रही हूँ छः बांगड़ा fish. इसको मैंने अच्छे से क्लीन करके रखा है। सबसे पहले आधा नींबू का रस डालकर इसे मैरिनेट करेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और अब हम इसमें बाकी सारे मसाले डालेंगे, जैसे कि आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच रेड चिली पाउडर, तीखा कम खाते तो कम डालें। इसी के साथ एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच डालेंगे जीरा पाउडर, एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और चार हरी मिर्च और थोड़े से धनिया के पत्तों को मैंने पीस कर लिया है। इससे बहुत ही अच्छी टेस्टी बनती है fish fry. ये एक बड़ा चम्मच पेस्ट है। इसी के साथ हम इसमें थोड़ा सा कोकम का रस डालेंगे। अगर ये कोकम का रस नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। कोकम को मैंने भिगो कर लिया था। दो छोटे चम्मच गरम मसाला पाउडर, थोड़ी सी मैं यहाँ पर चिल्ली फ्लेक्स डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है। अगर चिल्ली फ्लेक्स आप घर पर बनाना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं, मैं इसकी रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। अब हम सारे मसालों को fish के ऊपर रब करते हुए अच्छे से लगा लेंगे। ये जो कट लगाया है उसके अंदर मसाले अच्छे से डालें और इस तरह से मसाले अच्छे से fish के ऊपर लगाकर 10 मिनट के लिए इसे रख दें। अब यहाँ पे आधा कप चावल का आटा लेंगे, इसमें डालेंगे थोड़ी सी नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। क्योंकि चावल का आटा हम ऊपर लगाएंगे तो ये फीका ना लगे, इसीलिए मैं हल्दी, लाल मिर्च और नमक डाल रही हूँ। अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम fish के ऊपर कोट करके फ्राई करेंगे। अब यहाँ पर जो fish है मैरिनेट हो चुकी है, इसे हम चावल के आटे के साथ अच्छे से कोट कर लेंगे। तवा मैंने ऑलरेडी गर्म कर लिया है, तो चलिए इसे फ्राई करते हैं। यहाँ पर तवा गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे एक सर्विंग स्पून तेल। फ्लेम को हाई पर रखेंगे और तेल और तवा दोनों को अच्छे से गर्म होने देंगे। कभी भी आप कोई भी fish fry कर रहे हो, इस बात का ध्यान रखें कि तवा और तेल दोनों ही अच्छे से गर्म होनी चाहिए। अगर ये गर्म नहीं होगा तो fish चिपक जाएगा तवे पे, अच्छे से क्रिस्पी होकर फ्राई नहीं होगा। अब ये अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें fish डालेंगे और fish को हमें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करनी है। मीडियम फ्लेम पे जब हम फ्राई करेंगे ये अंदर तक पकेगी और क्रिस्पी भी होगी। तो जब तक एक साइड अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाता है तब तक हम इसे इसी तरीके से फ्राई होने देंगे, बार बार पलटे ना।
अब ये fish अच्छे से एक तरफ से फ्राई हो चुकी है, इसे हम पलट लेंगे और दूसरी तरफ भी इसी तरीके से फ्राई होने देंगे। आप देख सकते हैं मैं इसको कितनी इजीली पलट पा रही हूँ क्योंकि तेल और तवा अच्छे से मैंने गरम करके fish को डाला था। और अब हम चेक करेंगे दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी हो गई कि नहीं। अगर हो गई है तो इसे हम निकाल लेंगे। बस इतना इजी रेसिपी है। जब इतनी इजीली तवे पे बहुत ही crispy fish fry कर पा रहे हैं तो रेस्टोरेंट में क्यों जाकर खाएं। चलिए इसे सर्व करते हैं। एकदम क्रिस्पी और टेस्टी बांगड़ा fish fry तैयार है, वो भी कम तेल में। तो आप ये रेसिपी को ट्राई करें, कमेंट करके अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।